Hello everyone, this is Priyanka Jakhar and I welcome you all at Government Job Alert. I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी जो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन है वो भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो देखिए, आज की इस वीडियो में हम जो ETT 5994 के Punjabi paper A की exam date के बारे में बात करेंगे, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट की क्वेरीज आती है कि मैम exam date कब तक जारी होगी, एग्ज़ाम कौन से मंथ में होगा, कितना टाइम है हमारे पास अब प्रिपरेशन करने के लिए। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं कैंडिडेट के। तो देखिए, ये बात आप सभी को पता है कि हाई कोर्ट ने जिस तरह से ऑर्डर जारी किए थे, ऑलमोस्ट वन मंथ हो चुका है अब हाई कोर्ट के ऑर्डर आए हुए भी। तो ऐसे में ये क्वेश्चन काफ़ी जायज़ बनता है कैंडिडेट का कि exam date कब तक जारी की जाएगी, क्योंकि जिस हिसाब से देखिए हाई कोर्ट ने सिर्फ थ्री मंथ्स का टाइम दिया डिपार्टमेंट को कि विद इन थ्री मंथ्स जो एग्ज़ाम है उसे कंडक्ट करवाया जाए। तो ऐसे में सबसे बड़ा क्वेश्चन यही बनता है कि अभी तक exam date क्यों नहीं जारी की गई। और देखिए, सबसे अगर मैं यहाँ पे इम्पोर्टेंट मैं बात करूँ कि जो सबसे जो डिफ़िकल्ट टास्क कहीं ना कहीं डिपार्टमेंट के पास था वो था कि जो सिलेबस है वो सिलेबस जारी किया जाए, क्योंकि हाई कोर्ट ने क्या किया था कि जो सिलेबस है सिलेबस क्वेस किया था, यानी कि सिलेबस को रद्द कर दिया गया था। तो उसमें सबसे बड़ा टास्क तो डिपार्टमेंट के पास यही था कि जो सिलेबस है उसे दोबारा से जारी किया जाए, यानी कि दोबारा से एक स्टैंडर्डाइज सिलेबस प्रिपेयर किया जाए, उसे जारी किया जाए ताकि वो आगे फिर से चैलेंज ना हो पाए। और इसमें देखिए हम यही मानेंगे कि कहीं ना कहीं डिपार्टमेंट ने काफ़ी अच्छे खासा ही काम किया, क्योंकि जो हाई कोर्ट के ऑर्डर आने के विद इन सेवनटीन टू एटीन डेज में जो सिलेबस था वो जारी कर दिया गया था। तो ऐसे में देखिए जो स्टार्टिंग में जो उम्मीद लगाई जा रही थी कि जो आपका जो Punjabi paper A का जो सिलेबस है और जो exam date है वो दोनों एक साथ ही जारी की जाएगी, क्योंकि डिपार्टमेंट के पास ऑब्वियस है कि ज़्यादा टाइम भी नहीं है, अभी विद इन थ्री मंथ एग्जाम को कंडक्ट करवाना है। तो ऐसे में एक exam date बिल्कुल जारी करके कहीं ना कहीं पहले जो प्रोसेस थी उसे स्टार्ट किया जा सकता था। तो देखिए, ऐसे आप सभी पता है कि exam date जारी नहीं की गई। तो अब सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि exam date अब कब तक जारी की जाएगी, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट तो अभी भी है जो अभी भी माइंड में ये कहीं ना कहीं फिक्स करके बैठे हैं कि हम अपनी प्रिपरेशन तभी स्टार्ट करेंगे जब exam date जारी की जाएगी। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं अगर exam date की मैं बात करूं तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ जो अभी तक जो इंटरनल सोर्सेज से जो इन्फॉर्मेशन मिली है वो यही है कि डिपार्टमेंट लेवल पे, यानी डिपार्टमेंटली जो आपके exam date जारी करने के रिगार्डिंग या फिर कहे तो जो आपके एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाने की रिगार्डिंग जितनी भी जो प्रोसेस थी उसे कंप्लीट किया जा चुका है। यानी कि बस अब आपकी जो एक exam date है वही जारी करने की जो लास्ट स्टेप है जो भी पेंडिंग है।
और डिपार्टमेंट लेवल पे देखिए ये सब जो काम है वो फिनिश हो चुके हैं। और कहीं ना कहीं ये उम्मीद भी थी कि इलेक्शन से पहले शायद आपकी exam date है वो जारी की जाए, बट अब देखिए जो मैं आपको बता रही हूँ कि जो अभी जो आपका जो सिनेरियो बन रहा है, अभी जो इंफॉर्मेशन मिल रही है उससे यही है कि अब आपकी जो exam date है वो आपको इलेक्शन के बाद ही देखने को मिलेगी। यानी कि जैसे इलेक्शन होंगे उसके तुरंत बाद बिल्कुल इमीडिएटली आपकी जो exam date है वो जारी की जाएगी। तो ऐसे में देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि जैसे कि फर्स्ट को फर्स्ट ऑफ जून को इलेक्शन है तो सेकंड ऑफ जून को ही आपकी exam date जो जारी कर दी जाएगी या फिर तीन को ही कर देगी। इमीडिएट का मतलब ये होगा कि इलेक्शन होने के बाद विद इन फ्यू डेज में आपकी जो exam date है वो जारी कर दी जाएगी। अब ये डिपेंड करेगा कि किस तरह से आगे की जो प्रोसेस है डिपार्टमेंट लेवल पे फास्टली प्रोसेस किया जाता है, क्योंकि आप सभी को पता है देखिए अभी क्या है इलेक्शंस है, इलेक्शंस में कैसे क्या काम वगैरह होता है ये सभी आपको पता है। तो कहीं ना कहीं इसी चीज़ की वजह से जो exam date है उसे जारी करने में थोड़ा सा डिले देखने को मिल रहा है। बाकी exam date आपको इलेक्शंस के बाद ही देखने को मिलेगी। अब टोटली डिपेंड करेगा कि आपकी exam date है वो सेकंड ऑफ जून को जारी की जाए या फिर इलेक्शन का रिजल्ट आने के बाद जारी की जाए, कैसे की जाएगी। बाकी इतना कंफर्म है कि अब आपकी जो exam date है वो इलेक्शन के बाद ही आपको देखने को मिलेगी। और इसमें भी देखिए काफ़ी कैंडिडेट के ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि मैम अभी जैसे सिलेबस के रिगार्डिंग ही क्वेरी आती है कैंडिडेट की कि मैम जो सिलेबस है वही सिलेबस दोबारा से जारी कर दिया है, कहीं ना कहीं उसी तरह का जो सिलेबस है फिर से देखने को मिल रहा है, तो कहीं फिर से सिलेबस चैलेंज तो नहीं हो जाएगा हाई कोर्ट में, अगर ऐसा हो गया तो आगे क्या होगा। तो सबसे पहली बात तो देखिए अभी जैसे आप सभी को पता है कि जो सिलेबस है दोबारा से सिलेबस जारी किया गया है और इस बार जो ग्रामेटिकल पोर्शन है वो एज कंपेयर टू प्रीवियस जो आपका सिलेबस था उससे ज़्यादा है। यानी इस बार जो ग्रामेटिकल पोर्शन है उसको अच्छी खासी वेटेज दी गई है और कहीं ना कहीं फाइनल एग्जाम में भी आपको ग्रामेटिकल पोर्शन ही ज़्यादा देखने को मिलेगा एज कंपेयर टू लिटरेचर। और सेकंड बात आप खुद सोच के देखिए, जो ये पूरा केस था जिसकी वजह से पूरा का पूरा एक तरीके से कह सकते हैं कि Punjabi paper का जो सिलेबस था उसे क्वैश कर दिया गया, वो केस एक्चुअल में था किस बारे? वो केस था एक्चुअल में रिजर्वेशन को लेके कि रिजर्व कैटेगरी को रिजर्वेशन दिया जाए। इवन अगर मैं बात करूँ, देखिए जो लास्ट जो हेयरिंग हुई थी, जो लास्ट हेयरिंग हुई थी उससे पहले तो कहीं मुद्दा भी नहीं था इस तरह से सिलेबस को लेकर। लास्ट हेयरिंग में कहीं ना कहीं पिटिशनर की तरफ से ये बात उठाई गई कि सिलेबस जो था अप टू the mark नहीं था और ये सब बातें। और ये देखिए ये कोर्ट केसेस में बहुत ही नॉर्मल बात है। जब आपको लगता है कि आप केस में कहीं ना कहीं आपका जो केस है वो वीक हो रहा है, कहीं ना कहीं उस केस को मैनिपुलेट किया जा रहा है, कहीं ना कहीं उस केस को कहीं और ऐड किया जाता है ताकि कहीं ना कहीं एडवांटेज ली जा सके। और कहीं ना कहीं देखिए इसी का हम यही कहेंगे कि जो पूरे के पूरे उनाठ चौरानवे काडर का कहीं ना कहीं बैड लक ही था कि इस तरह से जो सिलेबस है उसे क्वैश किया गया। इवन एक्चुअल में जो डिमांड थी वो तो सिलेबस के रिगार्डिंग थी भी नहीं। बाकी खैर देखिए, हाई कोर्ट के ऑर्डर आ चुके हैं और उसमें अब अब कोई भी कुछ भी नहीं कर सकता। अब मेन बात है कि एग्ज़ाम जल्द से जल्द कंडक्ट हो और उसके बाद जल्दी से जल्दी आगे की जो प्रोसेस है उसे कंप्लीट किया जाए। तो सिलेबस के रिगार्डिंग देखिए, आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिलेबस आपका इस बार सही है, ये जो सिलेबस है ये चैलेंज नहीं होगा। और दूसरी बात देखिए, काफ़ी कैंडिडेट ऐसे हैं जो ये जिनकी ये भी क्वेरी जाती है कि मैम अगर अभी तक जैसे exam date जैसे आप बता रहे हो कि जून में इलेक्शन के बाद ही आपकी exam date जारी की जाएगी, तो जून का भी स्टार्टिंग का जो वीक है ऑलमोस्ट जा चुका होगा, तो उसके बाद तो यानी जून में एग्ज़ाम किसी हाल में नहीं होगा, जुलाई में कहीं जाएगा, उसके बाद ही हम प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे। तो मैं उन कैंडिडेट को देखिए एक बात बताना चाहूँगी बिल्कुल कि अब आपके पास जो एग्ज़ाम प्रिपरेशन का जो टाइम है वो यही टाइम है, जो अभी जो टाइम चल रहा है ना, मतलब exam date जारी करने से पहले का जो ये टाइम पीरियड है, आपके पास बस यही टाइम है for the preparation. Exam date जारी करने के बाद आपके पास बहुत ही गिने चुने दिन ही होंगे फॉर your preparation. तो अगर आपके माइंड में अभी भी है कि हम तो exam date आने के बाद प्रिपरेशन करेंगे, तो बता देती हूँ, देखिए आपका जो एग्ज़ाम है 99% आपका एग्ज़ाम जून के मंथ में ही कंडक्ट होगा। तो उसके बाद अब आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितना तो आपके पास टाइम है, किस तरह से प्रिपरेशन करनी है। आपके पास बिल्कुल गिने चुने ही दिन हैं। एग्ज़ाम की जो डेट है इलेक्शन के बाद जारी कर दी जाएगी और उसके बाद आपका बहुत जल्द एग्ज़ाम भी कंडक्ट होगा। और देखिए इसके अलावा भी कुछ ऐसी क्वेरीज है जो कैंडिडेट की आती है फॉर the examination. उसमें सबसे पहली तो क्वेरी यही आती है कि मैम क्या अब हमें दोबारा से फॉर्म फिल करने होंगे इस एग्ज़ाम के लिए, कि मतलब अभी जो इस तरह से दोबारा से जो एग्ज़ाम रिकंडक्ट हो रहा है, तो काफ़ी ऐसी क्वेरीज भी आती है। तो देखिए हालांकि मोस्ट ऑफ the candidate को इसके बारे में पता ही है, बट कुछ कैंडिडेट है जिनके बार बार मेरे पास मैसेज आ रहे हैं कि फॉर्म फिल के रिगार्डिंग। तो मैं उनको बताना चाहूँगी कि अभी जो Punjabi paper A को लेकर जो ये जो प्रोसेस है, इसके लिए आपको कोई भी फॉर्म फिल नहीं करना है। दो हज़ार ट्वेंटी टू में, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में जो आपने फॉर्म फिल किया था उसी के भी पे आपका एग्ज़ाम ये रिकंडक्ट होगा, आपको किसी को भी कोई फॉर्म फिल नहीं करना है। और इसके अलावा जो कैंडिडेट पूछते हैं कि मैम जो क्या सभी को एग्ज़ाम देना है, तो देखिए मैं उनको बताना चाहूँगी कि चाहे आप के कितना भी स्कोर हो, paper A में आपका क्वालिफाई है नहीं है, आप टॉपर हो, आप लास्ट में हो, कोई भी कैंडिडेट हो, सभी को ये एग्ज़ाम देना है, सभी के लिए ये एग्ज़ाम कहीं ना कहीं कहे तो कंपलसरी है। और दूसरा काफ़ी कैंडिडेट पूछते हैं कि मैम हमारा जो पेपर बी में जो स्कोर है वो अच्छा नहीं है, कहीं ना कहीं उनके माइंड में है कि हमारा सिलेक्शन नहीं होगा फाइनली क्योंकि हमारा स्कोर बहुत कम है, तो हमें एग्ज़ाम देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो उन कैंडिडेट से देखिए सबसे पहले तो मैं आपसे ही एक बात पूछना चाहूँगी कि क्या आपके पास कोई अदर ऑप्शन है क्या आपको लगता है कि आपका कहीं और अच्छा, आपको कहीं अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही है, कहीं और आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपके पास कोई बेटर अपॉर्चुनिटी है, तो अगर आपके पास कोई और ऑप्शन है तो then you can skip this exam, आप मत दीजिए एग्जाम। बट अगर आपके पास कोई अदर ऑप्शन है ही नहीं, आपको फॉर्म भी फिल नहीं करना, कोई फीस नहीं लगनी, तो मेरे अकॉर्डिंग तो देखिए आप सभी को ये एग्जाम बिल्कुल देना चाहिए। नो मैटर कि आपके पेपर बी में कितना स्कोर है, आप सभी को ये एग्जाम बिल्कुल देना चाहिए। और इसका देखिए कहीं ना कहीं रीज़न ये भी है कि जो अभी जो ETT 2364 की जो रिक्रूटमेंट है, ETT 2364 की रिक्रूटमेंट में भी बहुत जल्द जो कैंडिडेट की जो लिस्ट है वो जारी की जाएगी। काफ़ी कैंडिडेट ऐसे होंगे जो उनाठ चौरानवे से तेईस चौंसठ में चले जाएंगे। तो ओवरऑल देखिए उनाठ चौरानवे की जो cut off है वो काफ़ी डाउन आपको एट द एंड देखने को मिलेगी। तो जब तक देखिए डिपार्टमेंट से ऑफिशियली लिस्ट प्रिपेयर नहीं हो जाती, जब तक डिपार्टमेंट की तरफ से कह सकते हैं कि जो सिलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट है या फिर कहें तो cut off जारी नहीं की जा सकती, की जाती, तब तक हर एक कैंडिडेट, हर एक कैंडिडेट अपने आप को कंपटीशन में लेके चले। किसी को ये नहीं सोचना कि पता नहीं मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। आप सभी के पास देखिए इक्वल अपॉर्चुनिटी है, अभी भी आपको हिम्मत नहीं हारनी है, आपको ये नहीं सोचना आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। सभी को एग्जाम जरूर देना है, नो मैटर आपका कितना भी स्कोर हो। और जैसे मैंने बोला, अगर आपके पास कोई अदर ऑप्शन है तो you can skip, otherwise you should give this exam. तो उम्मीद है कि अभी जो कैंडिडेट के माइंड में बार-बार क्वेश्चंस आ रहे थे एग्जाम के रिगार्डिंग, वो आपके सभी डाउट जो है, जो क्वेरीज है वो क्लियर हुई होगी। अगर हम कंक्लूजन ऑफ द वीडियो की मैं बात करूं कि कंक्लूजन ऑफ द वीडियो यही है कि एग्जाम के रिगार्डिंग जो आपकी exam date है, exam date आपको इलेक्शन के बाद ही देखने को मिलेगी। इलेक्शन के जस्ट बाद आपकी exam date जारी की जाएगी। अब, अब इलेक्शन के बाद देखिए एक दिन, दो दिन या तीन दिन, कितने दिन में exam date है, मोस्ट प्रोबेबली चांसेस तो यही है कि जस्ट इमीडिएट इलेक्शन के बाद ही आपकी एग्जाम, exam date है वो जारी की जाएगी। और exam date के बाद आपका जो एग्ज़ाम है वो भी बहुत जल्द कंडक्ट करवाया जाएगा। और मोस्टली 99% चांस है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो जून के लास्ट वीक में ही देखने को मिलेगा। तो इसी के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन को करते रहिए। और अगर किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी है प्रिपरेशन के रिगार्डिंग, तो देखिए मैंने ऑलरेडी आपके साथ वीडियो भी शेयर की है और जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स वगैरह है स्टडी मटेरियल के रिगार्डिंग, तो मैंने टेलीग्राम चैनल पे भी शेयर की है। अगर आपको कोई भी किसी तरह की क्वेरी है तो आप टेलीग्राम चैनल पे भी जुड़ सकते हो। बाकी इस वीडियो के नीचे भी कमेंट कीजिएगा अगर आपकी कोई भी डाउट है। तो I hope ये वीडियो भी आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Wish you all the best. Thank you.